Hello friends, I hope आप सब ठीक होंगे। आज जैसे देख रहे हैं आप वीडियो में, आज थर्ड क्वेश्चन देखेंगे ACCOUNTANCY CLASS-12 का CHAPTER- No.1 जो NON PROFIT ORGANIZATION है उसका QUESTION No.3 देखेंगे हम। मैंने पिछली मेरी फर्स्ट एंड सेकंड वीडियो बना दी है QUESTION No.1 and QUESTION No.2 पे, लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, जाकर देख लीजिए। बहुत ही ईजी मेथड से समझाया हूँ, आई होप आपको समझने आ जाएगा। आज देखेंगे QUESTION No.3 NON PROFIT ORGANIZATION का। चलिए स्टार्ट करते हैं, वीडियो पे आते हैं ज़्यादा लेट ना करते हुए। चलिए चलते हैं। ये क्वेश्चन है, from the following particulars prepare income and expenditure account. Income and expenditure account बनाना है हमें, इसमें यहाँ पर दिया है क्वेश्चन, उसका हमें इनकम एंड एक्सपेंडिचर अकाउंट बनाना है। उम्मीद कर रहा हूँ आपको दिख रहा होगा अच्छे से क्लियर से, अगर नहीं दिख रहा तो कमेंट कीजिए, नेक्स्ट वीडियो में मैं सुधारूंगा। ये जैसा है, fees collected including 80,000 on account of previous year 5,20,000। Fees collect हुआ कहते हैं 5,20,000, बट इसमें से 80,000 बोले तो प्रीवियस लास्ट ईयर के है कहते हैं। ये हम पहले लिख लेते हैं एक्सपेंडिचर अमाउंट, इनकम फॉर्मेट है ये इनकम एक्सपेंडिचर अकाउंट का, और ये अमाउंट। जो क्वेश्चन पे आ रहा है, फीस कलेक्ट हुआ कहते हैं 5,20,000, मगर इसमें से 80,000 लास्ट ईयर के कहते हैं। पहले हम फीस लिख लेते हैं कितना कलेक्ट हुआ। Fees collected 5,20,000, fees collect हुआ कहते हैं टोटली फीस ये, बट 80,000 क्या है लास्ट ईयर के कहते हैं। तो ये लास्ट ईयर के तो हमें करंट अकाउंट करंट ईयर का बनाना है, इसलिए लास्ट ईयर का माइनस होता, लेस लिख रहा हूँ मैं। हमें सिर्फ इस साल का बनाना है, लास्ट ईयर का नहीं। लास्ट ईयर के पैसे नहीं, नहीं इंक्लूड करना हम, इसलिए इसमें माइनस कर रहे हैं हम लास्ट ईयर का, यही है। नेक्स्ट देखते हैं, fees for the year outstanding. अब प्रेजेंट की फीस आना कहते हैं, करंट ईयर की जो आपके साल की फीस आना है कहते हैं, तो आना है तो ऐड होगा, हमें आना है, गए नहीं पूरे पैसे, आना है, इसलिए करंट ईयर आउटस्टैंडिंग हमें आएगी फीस, इसलिए हम लिख ले रहे हैं, ये प्लस होता 30,000। अब कर लीजिए टोटल,
ಏನು ಒಂದು ಕರಿ ತರ್ತಾನೆ
सॉरी थोड़ा शेड से कैलकुलेटर नहीं दिख रहा।
ಒಂದು ಕುಂಬಳಕಾಯಿ ಕುಂಬಳಕಾಯಿ ಮನೆಗೆ ಇದ್ರೆ ಮುನ್ಗಡೆ ಮಾರ್ಲಕ್ಕಂತ ಅದಕ್ಕೆ ಮುಳ್ಳು ತೆಗ್ದೀನಿ ಇದು ಅದು ತೆಗ್ದೀನಿ ಇದು ಮಾರ್ಲಕ್ಕೆ ಬಂದು ತಗೊಳಕ್ ಬದನೆಕಾಯಿ ಬಂತು ಅಲ್ಲಿಂದ ಪಿಲ್ಲೆ ಹಾಕೊಂಡ್ರೆ ಏನಕ್ಕ.
5,20,000 माइनस 80,000,
ಜಿಂದಗಿ ಮಾಡೋದೈತಿ
plus thirty thousand,
ತಿಳ್ಕೊಂಡು ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಅಂದ್ರೆ ನನಗೆ ಹೊಲಸು
totally आ रहा है four lakh seventy thousand.
ಹೊರಗೆ ಬಂದಿದೆ ಮನೆಗೆ ಮಾತಾಡಿ ಕರ್ಕೊಡ್ದಂಗೆ ಆಗತ್ತೆ.
Four lakh seventy thousand आ रहा है आंसर, लिख लेते हैं।
ಮುಂದೆ ಹಿಂಗೆ ಕಾಲಾಯ್ತು ಅಂದ್ರೆ ಚಾಲಿನೇ.
अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Salary paid including five thousand account of previous year. ये भी उसी से क्वेश्चन जो जैसे हम फीस ने किया। सैलरी कलेक्ट हो गई कहते हैं, सैलरी पे कर रहे हैं हम, कितने पे कर रहे हैं? सिक्सटी एट थाउजेंड पे कर रहे हैं, लिख लेते हैं सिक्सटी एट थाउजेंड।
ಬೊಗಣಿ ಇಡ್ಲಕ್ ಬರಲ್ಲ, ಅಡ್ಗೆ ಮಾಡಕ್ ಬರಲ್ಲ, ಅದು ಸಾಫ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ರೆ ಅದು ಬಿ ಸಾಫ್ ಮಾಡ್ಬಿಡೋಣ.
लास्ट ईयर का
ಇಡ್ಲಿ ಬೊಗಣಿ ಅಡ್ಗೆ ಮಾಡಕ.
और ये लास्ट ईयर का प्रीवियस ईयर का हमने पेड किया, मगर ये करंट, करंट ईयर का बनाने का हम एक्सपेंडिचर तो माइनस होगा, हम ला-, गए साल का नहीं, नहीं ले सकते अमाउंट में लास्ट ईयर का। अब salary outstanding at the end of the year, आपके साल की भी देना है हमें सैलरी, देना है हमें सैलरी अपने स्टाफ्स को, इसलिए ऐड करेंगे हम, ये ईयर का चाहिए अमाउंट, इसलिए सैलरी देना तो इसी ईयर अमाउंट ऐड होगा प्लस थ्री थाउजेंड। उम्मीद कर रहा हूँ समझ में आ रहा होगा। Sixty eight thousand minus five thousand और ये plus three thousand, sixty six thousand आ रहा है ये, लिख लेते हैं सिक्सटी सिक्स थाउजेंड। ये फीस कलेक्टेड और सैलरी पेड दोनों सेम ही है, लास्ट ईयर का माइनस करना है, करंट ईयर का प्लस करना है, समझ में आ रहा होगा। अब सारे एक्सपेंसेस है, सारे एक्सपेंसेस हम लिख लेते हैं, एक्सपेंसेस सारे एक्सपेंडिचर अकाउंट में आएंगे। देखिए एंटरटेनमेंट एक्सपेंसेस है फर्स्ट, लिख लेते हैं। अब सारे एक्सपेंसेस है पूरे एक्सपेंडिचर अकाउंट में आएंगे सारे एक्सपेंसेस। एंटरटेनमेंट एक्सपेंसेस एट थाउजेंड। इसके बाद नेक्स्ट है टूर्नामेंट एक्सपेंसेस, टूर्नामेंट कराने में जो एक्सपेंसेस आ रहा है कहते हैं वो भी एक्सपेंडिचर अकाउंट में आएगा, eight thousand, sorry twenty five thousand. Next है मीटिंग एक्सपेंसेस, मीटिंग्स करने में खर्चा आएगा कहते हैं वो भी एक्सपेंसेस में ही आएगा, एटीन थाउजेंड।
नेक्स्ट है ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस, ये भी एक तरह का एक्सपेंसेस ही है, ट्रैवलिंग करने में एक्सपेंसेस हुआ कम, इसको ट्रैवलिंग एक्सपेंसेस लिख लेते हैं सेवन थाउजेंड। अब नेक्स्ट देखिए purchase of books and periodicals including thirty one thousand for the purchase of books. हमने टोटल अमाउंट है हमारा फोर्टी थाउजेंड, उसमें हमने थर्टी वन थाउजेंड पे कर दिया कहते, परचेज ऑफ बुक्स के थर्टी वन थाउजेंड पे कर दिया कहते, इसीलिए फोर्टी थाउजेंड में से थर्टी वन थाउजेंड माइनस करना है हमें, थर्टी वन थाउजेंड माइनस करना है। कंफ्यूज नहीं है कहाँ से आया बोल के, माइनस करें तो nineteen ninety sorry nine thousand आ रहा है। इजी है पूरा आंसर। उसके बाद पोस्टेज, अ, रेंट है, देखो सॉरी रेंट फिफ्टीन थाउजेंड, ये भी एक तरह का एक्सपेंसेस है जो रेंट देना पड़ता है हमें लैंड का। पोस्टेज, टेलीग्राम एंड टेलीफोन्स, इन सब का भी एक्सपेंसेस एक्सपेंडिचर्स अकाउंट में आएगा six thousand. Printing and stationery, printing करने के लिए एक्सपेंसेस लग रहे हैं, वो भी एक्सपेंडिचर अकाउंट में आएगा एटीन थाउजेंड। लास्ट है देखो डोनेशन रिसीव्ड, डोनेशंस आए कहते हैं हमारे को, डोनेशन मिल रहे हैं हमारे को, तो ये इनकम हो रहा है हमारे को। डोनेशंस कहीं के में डोनेशंस आते हैं ना, वो डोनेशन हमें मिल रहा कहते हैं, इसीलिए डोनेशन हमें लिए, हमारे लिए इनकम है, इसलिए इनकम अकाउंट में आएगा, ये इनकम साइड आएगा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। ये होगा हमारा पूरा फॉर्मेट जो हमने कर लिया है पूरा आंसर। अब हमें सिर्फ कैलकुलेशन की बारी है, कैलकुलेटर ले लेते हैं। फर्स्ट हम इनकम का देखेंगे, उसके बाद एक्सपेंडिचर का देखेंगे। टोटल पहले इनकम कर लेते हैं four lakh seventy thousand plus twenty five thousand, total आ रहा फोर लाख नाइन्टी फाइव थाउजेंड। हम साइड में लिख लेते हैं पहले, आपको कन्फ्यूजन ना होने के लिए। इनकम अमाउंट आ रहा फोर लाख नाइन्टी फाइव थाउजेंड। उसके बाद हम एक्सपेंडिचर अकाउंट का देखेंगे टोटल।
फर्स्ट है sixty six thousand plus eight thousand plus twenty five thousand plus eighteen thousand plus seven thousand plus nine thousand, उसके बाद प्लस फिफ्टीन थाउजेंड, उसके बाद सिक्स थाउजेंड, लास्ट है एटीन थाउजेंड। इसका टोटल अमाउंट आ रहा है one lakh seventy two thousand. ये भी लिख लेते हैं one lakh seventy two thousand. और अकाउंट में रूल्स है, जो ज़्यादा अमाउंट है वो दोनों साइड लिख लेना है, आपको तो पता ही है। इसलिए इनकम का ज़्यादा अमाउंट है four lakh ninety five thousand, इसलिए हम दोनों साइड लिख लेते हैं four lakh ninety five thousand. अब दोनों को माइनस कर लेते हैं, four lakh ninety five thousand minus one lakh seventy two thousand, जिसमें से आया three lakh twenty three thousand. ये हमें प्रॉफिट हो रहा है, इसलिए इसे प्रॉफिट हुआ तो हमें सरप्लस कहेंगे हम। कंफ्यूजन मत कर ली, देखिए बुक में आप देख रहे हैं थ्री लाख सेवन थाउजेंड है, but answer three lakh twenty three thousand आ रहा है। ये आप कंफ्यूजन मत कर लीजिए, आप बुक में आपका आंसर सही कर लीजिए, three lakh twenty three thousand आ रहा है आंसर। उम्मीद कर रहा हूँ आपको वीडियो समझ में आ गया होगा, आपको पूरा आंसर समझ में आ गया होगा। ऐसे आपको आंसर्स देखने को मिलेंगे आगे चलती वीडियो में, इसलिए चैनल के साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हर एक आंसर बनाऊंगा मैं, फोर्थ फिफ्थ पूरा लेसन कंप्लीट करूंगा। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, कुछ भी डाउट हो तो कमेंट कीजिए, मैं आपको आंसर दूंगा। Thank you.